भागदौड़ भरी इस ज़िंदगी में लोगों का मुस्कुराना कितना ज़रूरी है, ये तो हर कोई समझता है और इसके लिए हम तरह तरह से कॉमेडी शोज़ देखते रहते हैं, सीरियल्स देखते रहते हैं और कहीं ना कहीं खुद के मूड को लाइटन अप करने के लिए बहुत कोशिश करते हैं। ऐसे में हमारे साथ अभी मौजूद है जिमी मोसेस, हमारे शहर में है, प्रभात खबर के कार्यक्रम में पहुँचे हुए। सर, सबसे पहले तो आपका बहुत स्वागत है और मेरा एक सवाल है, आज के इस भागदौड़ भरी ज़िंदगी में जहाँ लोग टेंशन भरे में रहते हैं, हंसाना कितना मुश्किल है लोगों को?
सबसे पहले जोहार नमस्कार आप सबको, प्रभात खबर के सभी दर्शकों का। हंसाना मुश्किल है आपको, क्या बोल रहे हैं?
कितना मुश्किल है?
नहीं, मुश्किल नहीं है। आ, मैं तो हमेशा कहता हूँ कि हंसाना क्या मुश्किल है, ये हमारा काम है, हम लोग कर रहे हैं और आसानी से कर रहे हैं। कुछ चीज़ें बनाना, क्रिएट करना हर क्षेत्र में मुश्किल होता है, नई बातें बनाना, तो हम कर रहे हैं और पब्लिक हंस रही है, हमको बुला रही है, यहाँ पर आए हम, प्रभात खबर जैसे न्यूज़पेपर हमको बुलाती हैं, तो ये हमारे लिए बहुत खुश खुशकिस्मत की बात है और काम कर रहे हैं और आसान है, मैं तो बोलता हूँ कुछ नहीं, जो, जो जिसका प्रोफेशन है उसके लिए क्या मुश्किल है।
सर, ऐसा होता है ना कि कई बार हम खुद परेशान रहते हैं, लेकिन आपको एक्ट प्रेजेंट करना है तो आपके चेहरे पर मुस्कान होनी चाहिए और आपकी उस मुस्कुराहट से सामने वाली ऑडियंस भी हंसनी चाहिए।
करेक्ट, ये बात तो आपने सही बोला, क्योंकि हम लोग एंटरटेनर हैं। मैं ही क्या, सिंगर क्या, जो भी है, जो भी मंच पे आता है एंटरटेन करने के लिए, उसकी कोई भी परेशानी हो वो विंग के बाहर छोड़ के आना चाहिए और छोड़ के आता ही है वो। और मंच पे आते हैं तो हमको हज़ारों सैकड़ों लोगों को हंसाना होता है, तो हमारा फोकस सिर्फ उन पर होता है कि अच्छी बात बोलूँ, अच्छी अच्छा जोक करूँ, अच्छी बातें हो जाए, अच्छा दिखूँ, अच्छा अच्छा हो और ये इवेंट बड़ा सक्सेसफुल हो, बस यही हमारा मकसद रहता है।
अच्छा सर, अभी जो बहुत सारे यूट्यूब शोज़ आते रहते हैं, स्टैंड अप कॉमेडी का एक अलग ट्रेंड सेट हो गया है, उसे आप किस तरह से देखते हैं?
नहीं, बहुत अच्छा है, बहुत नए नए टैलेंट्स आ रहे हैं और यूट्यूब में देखिए इतने सारे, पहले तो हमारे कुछ चुनिंदा होते थे, फिर stand up comedian, mimicry artist, फिर लाफ्टर चैलेंज आया, उससे सैकड़ों सौ सौ आर्टिस्ट एक महीने में आ गए थे। अभी यूट्यूब की वजह से जो यूट्यूबर्स आ रहे हैं वो लोग बहुत अच्छा कॉमेडी कर रहे हैं। हाँ, कुछ कुछ लोग वल्गर कर रहे हैं, बट उनकी ऑडियंस कंफर्टेबल है तो क्या है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम हम पारिवारिक एंटरटेनमेंट परोसते हैं, तो हमारा क्षेत्र ये है, हमारी ऑडियंस अलग है, उनके क्लब की ऑडियंस होती है, उनकी ऑडियंस में वो कंफर्टेबल है, हमारे ऑडियंस में हम कंफर्टेबल है।
मतलब ऑडियंस दोनों की अलग अलग है।
हाँ, अलग अलग है, अलग अलग है, क्योंकि वहाँ पर हम लोग नहीं करते, वहाँ पर वो ड्रिंक्स विंक्स करते हैं लोग, क्लब ह्यूमर होता है, वो लोग भी यहाँ पर मेले में या इतने बड़े शोज़ में वगैरह बहुत कम करते हैं। जो अब अब ऐसा नहीं कि सभी लोग उधर अश्लील अश्लीलता फैलाते हैं, वहाँ पर बहुत अच्छे अच्छे लोग भी हैं, जैसे अमित टंडन हैं, विपुल है या फिर जाकिर है, वो वो लोग करते हैं, वो पारिवारिक लोग, परिवार के लोग भी बैठे रहते हैं, वो तो ज़्यादातर लोग गाली वाली यूज़ नहीं करते हैं, ऐसा नहीं है। तो मेरे कहने का मतलब है कि उनकी ऑडियंस कंफर्टेबल है तो क्या प्रॉब्लम है। वैसे तो गाने में भी तो अश्लीलता आती है, फिल्मों में भी तो है, तो चेंज है। हाँ हाँ हाँ।
चेंज है, मतलब यही एक सवाल जो था मेरा वो उससे अगला यही था कि कितना चेंज है। आप जब से कर रहे हैं, एक लंबे समय से आप कॉमेडी कर रहे, थिएटर करते रहे, फिल्मों में भी काम किया, तब की फिल्मों में कॉमेडी, अब की फिल्मों में कॉमेडी में क्या अंतर है, या स्टैंड अप शो में क्या अंतर आपको नज़र आता है?
हम्म, नहीं कॉमेडी में क्या पहले क्या कि पहले कॉमेडियन होते थे, पर्टिकुलर कॉमेडियन होते थे, राजपाल हो गए, jhonny lever जी हो गए और ये महमूद साहब, तो कॉमेडी। अभी क्या है कि एक्टर सभी लोग कॉमेडी कर रहे हैं। और रही बात फिर मैंने यूट्यूब का, अगर हमारे स्टेज का तो बोल दिया कि आ, हम हम जो करते हैं, हम जैसे कॉमेडियन जितने हैं जो पारिवारिक एंटरटेनमेंट परोसते हैं, और जो क्लब के हैं उनके यूथ रहते हैं, वो वो लोग कंफर्टेबल है इंटरेक्शन में, उनको गाली भी दे देते हैं, उनका नाम पूछ कर, वो लोग कंफर्टेबल है उसमें, तो ठीक है, एक चेंज है। अगर कुछ ऑब्जेक्शनेबल होगा तो सरकार ऑब्जेक्शन लेगी।
चलिए, तो ये हमारे साथ जिमी मोसेस थे, एक लंबे समय से लोगों को एंटरटेन कर रहे हैं, आप लोगों को हंसाते आए हैं, कई फिल्मों में आपने इन्हें देखा होगा, अमिताभ बच्चन की अच्छी मिमिक्री करते हैं, इसके अलावा बहुत बड़े मिमिक्री आर्टिस्ट भी है। लेकिन हम आपसे आज मिमिक्री करने के लिए नहीं कहेंगे, आप मंच पर सीधा अपनी मिमिक्री दिखाएं, लेकिन हमसे बात करने के लिए और हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत धन्यवाद सर।
धन्यवाद।
prabhatkhabar डॉट कॉम, विश्वास वही रफ्तार नहीं।